Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं, SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हो चुका है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके अभी फ़िलहाल में एग्जामिनेशन फॉर्म निकले हुए थे और कुछ स्टूडेंट्स के जो है फॉर्म रह गए थे भरने के लिए। तो इस वजह से जो है SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY ने डेट को एक्सटेंड कर दिया है और काफ़ी लंबे टाइम से जो है स्टूडेंट्स इंतज़ार भी कर रहे थे, क्योंकि काफ़ी जो है टाइम कम था। अलेवन में इन्होंने जो है स्टार्टिंग हुए थे और उसके बाद से जो फॉर्म इन्होंने शुरू किए थे कि पंद्रह लास्ट डेट है, तो काफ़ी स्टूडेंट्स के जो है फॉर्म रह चुके थे। तो चलिए बता देते हैं आपको पूरी जानकारी। SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY आपका टिहरी गढ़वाल उत्तराखंड सोलह तारीख यानी कि ये आपका नोटिफिकेशन जारी हो चुका था कल, और यहाँ पर इन्होंने दे दिया है तिथि विस्तारण संबंधी, यानी कि जो आपका डेट, जो आपकी एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट है वो एक्सटेंड हो चुकी है। तो आपको बता देते हैं कि कौन सी डेट आपको दे दी गई है। अब यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको सूचित किया जाता है कि जितने भी महाविद्यालय, विश्वविद्यालय, अशासकीय विद्यालय जो भी हैं स्वयंपोषित या पोषित, सभी को सूचित किया जाता है कि जो 22-23 में नई शिक्षा नीति के अंतर्गत संचालित बीए, BSc, BCom के प्रथम सेमेस्टर के ऑनलाइन परीक्षा आवेदन भरने की अंतिम तिथि पंद्रह एक निर्धारित की गई थी। सभी को मालूम है कि 15 जो थी लास्ट डेट थी, लेकिन अब क्या कर दिया गया है, अब इन्होंने कहा है कि विभिन्न महाविद्यालय संस्थानों से प्राप्त प्रत्यावेदनों को मद्देनज़र रखते हुए कुलपति महोदय के अनुमोदन उपरांत उक्त परीक्षा आवेदन पत्र भरने की दिनांक 22 यानी कि आपकी 22 तारीख कर दी गई है। तो अब आप अगर अपने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया है बीए, BSc, BCom तीनों ही क्लासेस के प्रथम सेमेस्टर के स्टूडेंट्स, तो आपको जो है अपना फॉर्म अब फिल कर देना चाहिए जल्दी ही, क्योंकि इसके बाद मुझे लगता है DATE EXTEND नहीं होगी और आज 17 हो चुकी है, तो इसका मतलब है आपको सैटरडे तक अपना फॉर्म ज़रूर फिल कर देना चाहिए, जिससे टाइम से आपके एग्ज़ाम भी शुरू हो सकें, मतलब शुरू हो पाएँ। क्योंकि जब फॉर्म सारे फिल हो जाते हैं तभी जो है एग्ज़ाम शुरू हो पाते हैं। आगे इन्होंने कहा है कि जब आप अपना फॉर्म परीक्षा आवेदन पत्र अपने कॉलेज में भर कर जमा कर देते हैं, उसके बाद वो यूनिवर्सिटी जाते हैं फॉर्म आपके, आपने भी तक फॉर्म जिन स्टूडेंट्स ने भर दिया होगा तो आपने देखा होगा कि आपके कॉलेज में जो आपको प्रिंट आउट मिलता है उसकी कॉपी जमा होती है, साथ में उसके साथ उसके डॉक्यूमेंट्स भी जमा होते हैं। तो वो जब आपके कॉलेज में जमा होते हैं तो उसकी डेट उन्होंने दी है 28, तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है कि ट्वेंटी एट है या फिर कितनी है, आपको यहाँ से मतलब है सिर्फ कि ट्वेंटी टू तक, यानी कि आपको ट्वेंटी वन समझिए आपकी ट्वेंटी वन तक आप अपने फॉर्म फिल करके अपने कॉलेज में दे दें। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अगर आपको नहीं मालूम है आप फॉर्म के साथ क्या डॉक्यूमेंट्स फिल करके अपने देते हैं, तो उसके साथ आपको टेंथ टेंथ की और ट्वेल्थ की मार्कशीट देनी होती है, साथ में आपका माइग्रेशन अगर हो तो वो देना होता है, और साथ में आपको आधार कार्ड और A B C I D जो आपने बनाई होगी वो भी आपको देनी होती है, उसका प्रिंट आउट साथ में आपको लगाना है। तो इसी के साथ बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और जो है शेयर कीजिए, जिससे ये वीडियो सभी स्टूडेंट्स तक पहुँचे और आपके साथ साथ जितना बेनिफिशियल आपको हुआ है, जितना बेनिफिट आपने उठाया है, उतना ही और स्टूडेंट्स को भी हो, क्योंकि हो सकता है आपके शेयर करने से ये डेट की बात जो है एक्सचेंज जो हो चुकी है उस स्टूडेंट तक पहुँच जाए जो इसकी ज़रूरत है जिसको। तो चलो बने रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ में कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट भी ज़रूर कीजिए कि आपकी स्टडी के लिए जो मैंने बताया था कि चार सब्जेक्ट आपको मैं कराती हूँ, तो चार सब्जेक्ट की आपको तैयारी कराऊंगी। तो कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर भेजिए, बने रहिए। और अगर हिंदी मिरर से नहीं जुड़े हैं तो क्या करना है, सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकन को हिट करना है।